नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों देखिए, आईबीपीएस के द्वारा जो है क्लर्क का वैकेंसी निकाला गया है। इसका अप्लाई डेट भी दोस्तों आज से ही शुरू हो गया है। ये दोस्तों आपका ओरिजिनल जो है नोटिफिकेशन दिया हुआ है यहाँ पर, यहाँ देख सकते हैं। इसका जो लिंक है दोस्तों W W dot I B P S dot in में आप खोल के भी देख सकते हैं, वेबसाइट है ये दोस्तों, ठीक है। चलिए मैं दोस्तों दिखाता हूँ कि यहाँ पर क्या क्या दिया हुआ है, कब से आपकी जो है अप्लाई होगी। यहाँ पर देखिए दोस्तों डेट दे दी गई है एक सात यानी कि आज से ही और इक्कीस जुलाई तक जो है आपका अप्लाई होगा, ठीक है। और ये दोस्तों आपका जो दो एग्ज़ाम लिया जाएगा, पीटी और मेंस। पीटी दोस्तों आपका अगस्त में 2024 यानी कि अगस्त महीना में ले ली जाएगी। इसके बाद दोस्तों जो है आपका मेंस एग्ज़ाम होगा वो अक्टूबर में हो ले ली जाएगी, ठीक है। और आपका जो क्या बोलते हैं प्रोविजनल जो अलॉटमेंट है वो अप्रैल 2025 तक में जो है आपका सब चीज़ क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों क्या क्या प्रोसेस है, किस प्रकार एग्जाम होगा, कौन कौन सा सिलेबस क्या है, वो मैं दोस्तों आपको पूरा शुरू से अंत तक जो है समझाता हूँ, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। देखिए दोस्तों IBPS clerk 2024, इसके बारे में पोस्ट नेम दोस्तों क्या है, क्लर्क है, ठीक है। क्लर्क का वे वैकेंसी है। टोटल पोस्ट दोस्तों 6128 पोस्ट है। कितना है, 6128 पोस्ट, सॉरी 6128 पोस्ट है। और क्वालिफिकेशन दोस्तों ग्रेजुएशन ग्रेजुएशन पास होना चाहिए, आप चाहे किसी भी सब्जेक्ट से ग्रेजुएशन पास होना चाहिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों आपका एज लिमिट। एज लिमिट आपका क्या रहने वाला है, तो एज लिमिट 20 से 28। अगर आप S C S T O B C ये सब हैं तो उसमें आपको तीन या पाँच साल का छूट भी दिया जाएगा, ठीक है। तो उस सब के लिए आप टेंशन मत लीजिए। इसके बाद दोस्तों ये एक सात यानी कि एक जुलाई सातवां महीना यानी कि आज से ही आपकी जो है एज लिमिट गणना की जाएगी, ठीक है। तो वो भी आप ध्यान दीजिएगा। इसके बाद सैलरी की बात करें दोस्तों तो सैलरी जो है आपका उनतीस हज़ार के अप्रॉक्सीमेटली रहने वाला है, यानी कि उनतीस हज़ार के लगभग, उससे ज़्यादा भी ज़्यादा भी हो सकता है, कम तो नहीं ही होगा, तो ये आप ध्यान दीजिएगा। इसके बाद अप्लाई फीस की बात करें दोस्तों तो अप्लाई फीस जो होगा आपका वो ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए जो है अठारह सौ पचहत्तर रुपया अप्लाई फीस रखा गया है, ठीक है। और अगर आप other S T S T S C में आते हैं तो आपको मात्र एक सौ पचहत्तर रुपया ही दी जाएगी। तो दोस्तों आप जो जो अप्लाई करने के लायक हैं, मतलब कि जो जो ग्रेजुएशन पास कर रखे हैं, तो दोस्तों बिना देर करते हुए आप लोग अप्लाई कर दीजिए और तैयारी बिल्कुल ही तैयारी में लग जाइए, ठीक है ना, क्योंकि आपका एग्जाम जो अगस्त में ही ली जाएगी पीटी का। इसके बाद यहाँ पर देखिए अप्लाई जो है एक से इक्कीस जुलाई तक ली जाएगी। पीटी जो है पीटी एग्जाम दोस्तों आपका अगस्त महीना में ले ली जाएगी, ठीक है। और मेंस एग्जाम कब ले जाएगी, तो अक्टूबर में मेंस एग्जाम आपका हो जाएगा। तो समझ गए आप। चलिए आगे आपका क्या क्या जो है एग्जाम सिलेक्शन प्रोसेस रहने वाला है मैं आपको वो मैं आपको दोस्तों समझा देता हूँ एक बार।
अच्छी तरीके से समझ लीजिएगा तो आपको थोड़ा सा आसानी होगी। सिलेक्शन प्रोसेस आप यहाँ पर देख लीजिए, मैंने जो है लिख रखा है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, रिटर्न एग्जाम होगा पहले आपका, जिसमें पीटी मेंस दोनों आ जाएंगे। तो पीटी मैं आपको बता दिया हूँ कि अगस्त में होगी और अक्टूबर में जो है आपका मेंस एग्जाम होगा, ठीक है। इसके बाद दोस्तों आपका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा कि कागज़ पत्र आपका सही है या फिर नहीं है। इसके नेक्स्ट दोस्तों अंतिम जो होगा वो होगा आपका मेडिकल टेस्ट। इसके बाद आपका सिलेक्शन हो जाएगा। तो यहाँ पर इतना है दोस्तों। इसके बाद एग्जाम पैटर्न क्या रहेगा पीटी के लिए, वो मैं आपको पहले सिलेबस क्या-क्या रहने वाला है पीटी का, ठीक है। एग्जाम पैटर्न किस तरह ली जाएगी, किस में कितना नंबर होगा, तो वो आप एक बार अच्छे से समझ लीजिए। तो दोस्तों पीटी में जो है आपका इंग्लिश रहेगा, तीस क्वेश्चन रहेगा तीस मार्क्स के लिए, ठीक है। और आपको समय दिया जाएगा मात्र बीस मिनट, तो ये आप समझ गए। इसके बाद रीजनिंग है दोस्तों, पैंतीस प्रश्न रहने वाले हैं, पैंतीस नंबर के लिए रहेंगे और बीस मिनट इसमें भी आपको टाइम, यानी कि इंग्लिश में तीस प्रश्न तीस मिनट, सॉरी तीस प्रश्न तीस नंबर बीस मिनट के लिए, और रीजनिंग में पैंतीस प्रश्न रहेंगे, पैंतीस नंबर के लिए रहेंगे और बीस मिनट समय रहेगा। मैथ में दोस्तों पैंतीस प्रश्न रहेंगे पैंतीस नंबर के लिए और बीस मिनट इसमें भी आपको टाइम मिलेगा, यानी कि टोटल टाइम दोस्तों आपको एक घंटा मात्र दिया जाएगा और आपको सौ सवाल हल करना है, ठीक है। तो थोड़ा दोस्तों स्पीड तो चाहिए। इसके बाद दोस्तों देखते हैं मेंस के लिए एग्जाम पैटर्न क्या रहने वाला है। तो इसमें दोस्तों आपका जनरल अवेयरनेस और फाइनेंशियल सर्विस, ठीक है, इसमें फिफ्टी फिफ्टी रहने वाले हैं, आ, मतलब कि पचास प्रश्न रहेंगे पचास नंबर के लिए, पैंतीस मिनट समय आपको इसमें दिया जाएगा। इसके बाद इंग्लिश रहेगा दोस्तों चालीस मार्क्स, ठीक है, और ये सॉरी चालीस मार्क्स चालीस नंबर के लिए और पैंतीस मिनट समय दिया जाएगा। इसके बाद रीजनिंग रहेंगे दोस्तों आपका पचास, पचास प्रश्न रहेंगे साठ मार्क्स के लिए, पैंतालीस मिनट आपको इसमें समय जो है दिया जाएगा। और टोटल समय आपको कितना मिलेगा दोस्तों, तो मिलेगा एक सौ साठ मिनट, ठीक है। कितना मिलेंगे, एक सौ साठ मिनट। सॉरी दोस्तों, इसमें हम लोग जो मैथ जो है थोड़ा आपका ऐड करना भूल गए हैं, तो वो मैं दोस्तों आपको थोड़ा देर में बता देता हूँ, ठीक है, कि मैथ, मैथ में कितना नंबर का पूछा जाएगा। मैथ में शायद दोस्तों चालीस या पचास प्रश्न, पचास शायद पचास प्रश्न भी दोस्तों मैथ का आपका रहने वाला है। कितना, पचास प्रश्न, तो ये भी आप ध्यान दीजिएगा दोस्तों। मैं <clears throat> मैंने जो है आपको एकदम ओरिजिनल नोटिफिकेशन दिखाया है, वो दोस्तों आप वहाँ पे सरकारी जॉब में जाके आप देख सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आप सभी को यह नोटिफिकेशन अच्छी लगी होगी। नोटिफिकेशन अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।